रसोई में तवे को इस तरह रखोगे तो घर में आएगा संकट और होगा नुकसान। vastu विज्ञान में कई उपाय बताए गए हैं। इन उपायों को आजमा कर आप घर में देवी लक्ष्मी की कृपा बनाए रख सकते हैं। इससे घर में बरकत बनी रहेगी और धन का कभी अभाव नहीं होगा। तवा ना सिर्फ आपके रोटी बनाने के काम आता है, बल्कि यह आपके घर में धन और बरकत भी लाने का काम करता है। तवा हमारे किचन की सबसे ज़रूरी चीज़ है। आज हम आपको बताते हैं कि vastu के अनुसार तवे का कितना ज़्यादा महत्व है और यह भी कि किस जगह पर किस खास तरीके से तवा रखने से खुल सकते हैं बंद किस्मत के ताले। तवा और कढ़ाई राहु का प्रतिनिधित्व करते हैं, इसलिए रसोई को बिल्कुल साफ रखें। यदि कोई महिला गंदे तवे या फिर गंदी कढ़ाई को इस्तेमाल में लाती है तो इसका सीधा प्रभाव उसके पति पर पड़ता है। जब सुबह खाना बनाने जाएं तो तवे को गर्म करने के बाद रोज़ इस्तेमाल होने वाले नमक को तवे पर ज़रूर डालें, परंतु इस बात का खास ख्याल रखें कि नमक में कोई भी अन्य पदार्थ ना मिला हो, यानी कि हल्दी या फिर लाल मिर्च ना मिली हो। जब तवा ठंडा हो जाए तब उस पर नींबू और नमक रगड़ें। इससे तवा चमकदार तो होगा ही, साथ ही आपकी किस्मत भी चमक जाएगी। तवे या कढ़ाई को कभी भी तीखी चीज़ से ना खुरचें, हो सके तो उसे गला कर रख दीजिए और बाद में आहिस्ता से चिपकी सामग्री को हटा लीजिए। तवे या कढ़ाई को कभी भी जूठा ना करें, ना ही उस पर जूठी सामग्री रखें। इन दोनों चीज़ों की पवित्रता का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी होता है। घर में इनकी स्वच्छता का जितना ध्यान रखा जाएगा, धन के आगमन के रास्ते उतने ही आसान होंगे। सभी बर्तनों में यह दो चीज़ बहुत ज़्यादा सम्मान के योग्य हैं। अक्सर देखने में आता है कि कुछ लोग तुरंत रोटी सेकने के बाद गरम तवे को गंदे बर्तनों में धुलने के लिए रखते हैं। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो आज इस आदत को छोड़ दीजिए, क्योंकि गरम तवे पर पानी छिड़कना अच्छा नहीं माना जाता है। घर में बड़े बुजुर्ग ऐसा करने से मना करते हैं और vastushastra में भी ऐसा कहा जाता है कि गरम तवे पर पानी छिड़कना एक अपशकुन के तौर पर देखा जाता है। गरम तवे पर पानी डालने पर जो छन्न की आवाज़ आती है, उससे नेगेटिव एनर्जी यानी कि नकारात्मक ऊर्जा घर में आती है। वहीं माना जाता है कि जब घर में किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसकी तेरहवीं के दिन गरम तवे पर पानी छिड़का जाता है, इसलिए सामान्य दिनों में ऐसा करना अशुभ माना जाता है। ज्योतिष में तवे का संबंध राहु से माना गया है, इसलिए इसके साफ सफाई का विशेष तौर पर ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। हमेशा तवे को साबुन के साथ साफ करके रखना चाहिए।
तवे को हमेशा लेटा कर ही रखना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि तवे को खड़ा करके रखने से घर में लड़ाई होती है। इसके अलावा इस बात का भी विशेष ध्यान रखें कि तवे को कभी भी गैस पर खाली नहीं छोड़ना चाहिए। कुछ लोगों की आदत होती है कि रोटी सेकने के बाद तवे को गैस पर यूं ही छोड़ देते हैं। ऐसा यदि आप भी करते हैं तो इस आदत को आज ही छोड़ दीजिए। चूल्हे पर तवे का काम खत्म होने के बाद तवे को तुरंत हटा दें। तवे को हमेशा साफ पानी से अच्छे से धोकर रखें। रात में तवा और कढ़ाई कभी गंदा ना छोड़ें। अगर आप ऐसा करते हैं तो नकारात्मक ऊर्जा आपका कभी भी पीछा नहीं छोड़ेगी। तवे पर बनाई गई सबसे पहली रोटी गाय को ज़रूर खिलाएं। यह नियम बना लीजिए, पहली रोटी गाय के लिए ही होनी चाहिए। इससे घर में कभी भी विपदा नहीं आती है। साथ ही घर की सारी की सारी नकारात्मक ऊर्जा तुरंत ही समाप्त हो जाती है। घर में सुख समृद्धि का वास होता है और धन दौलत में वृद्धि होती है। घर में जब तवे का उपयोग ना हो तब उसे ऐसे रखें कि तवे पर बाहर के लोगों की नज़र बिल्कुल भी नहीं पड़े। तवे या कढ़ाई को कभी भी उल्टा नहीं रखना चाहिए। उल्टा तवा रखने से घोर संकट और आर्थिक दिक्कत आती है। घर में तवे को उल्टा रखने से घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास होने लगता है। लोगों को हमेशा यह समस्या बनी रहती है कि तवे को कहाँ रखना चाहिए जिससे घर में सुख शांति बनी रहे और धन दौलत में वृद्धि हो व घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास हो। तो ऐसे में तवा और कढ़ाई जहाँ खाना बनता है उसके दाएं तरफ रखना चाहिए। तवा हमेशा साफ और चमका कर रखिए क्योंकि यह आपकी किस्मत का प्रतिबिंब होता है। तवा जितना चमकेगा किस्मत भी उतनी ही चमकेगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you everyone.